चार जून को नतीजे आर पार, कहा किसकी बनेगी सरकार? दक्षिण में अन्नामलाई रख पाएँगे जलवा बरकरार। सिंघम अन्ना लगाएँगे बीजेपी की नैया पार। मोदी के जीत में चार चाँद लगाएँगे दक्षिण के योगी। नमस्कार, आप देख रहे हैं khabarindia, मैं हूँ आपके साथ सृष्टि। लोकसभा चुनाव 2024 खत्म हो गया है। 4 जून को आने वाले नतीजों का सभी को इंतजार है। उससे पहले तमाम एग्जिट पोल के नतीजे सामने आ रहे हैं। एग्जिट पोल के रिजल्ट के मुताबिक केंद्र में एक बार फिर से प्रचंड बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी की सरकार बनने जा रही है। हालाँकि एनडीए 400 पार नहीं कर पा रही है। ज्यादातर एग्जिट पोल में एनडीए को साढ़े तीन सौ से तीन सौ इकहत्तर सीटें मिलती दिख रही हैं। 543 सीटों वाले लोकसभा में बहुमत का आंकड़ा दो सौ बहत्तर है। दक्षिण भारत के पाँच राज्यों की बात करें तो बीजेपी प्लस एनडीए को बड़ा फायदा मिलता दिख रहा है। खास तौर पर तमिलनाडु और केरल में बीजेपी का welcome होता दिख रहा है। वैसे ज्यादातर एग्जिट पोल में बीजेपी को तमिलनाडु में एक से तीन सीटें मिलने का अनुमान है। सिर्फ चाणक्य ने बीजेपी को डबल डिजिट में नंबर दिए हैं। चाणक्य के मुताबिक तमिलनाडु में बीजेपी को 10 सीटें मिलेंगी। डीएमके प्लस को 29 सीटें मिलने का अनुमान है। एआईएडीएमके के लिए एक भी सीट का प्रोडिक्शन नहीं है। इसे तमिलनाडु में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के अन्नामलाई के प्रभाव से भी जोड़ा जा रहा है। अन्नामलाई का दमदार प्रभाव है दक्षिण में। तमिलनाडु में के अन्नामलाई जमीन पर जादुई प्रभाव दिखाते हैं। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे यूपी में योगी आदित्यनाथ उर्फ बुलडोजर बाबा का जलवा है, वैसा ही कुछ तमिलनाडु में अन्नामलाई उर्फ सिंघम अन्ना की बादशाहत है। तमिलनाडु में के अन्नामलाई का जमीन पर जादुई प्रभाव देखा गया है। चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने जहां-जहां रैली की वहां-वहां बेतहाशा भीड़ उमड़ी। अन्नामलाई ने रैली के दौरान बयान दिया था कि बीजेपी इस बार डबल डिजिट में सीटें जीतेंगी। पीएम मोदी ने भी दावा किया था कि बीजेपी को कम से कम 10 सीटों पर जीत हासिल होगी। अन्नामलाई के लिए कहा जाता है कि वो जहां भी जाते हैं लोगों के चहेते बन जाते हैं और स्थानीय मुद्दों पर उनकी पकड़ भी काफी मजबूत है। और अगर युवाओं की बात करें तो अन्नामलाई का युवाओं में काफी क्रेज भी है। भाजपा के तेज तर्रार नेता राज्य प्रमुख अन्नामलाई का मुकाबला कोयम्बटूर के पूर्व मेयर और डीएमके नेता गणपति राजकुमार और एआईएडीएमके के सिंगाई जी रामचंद्रन से है। कोयम्बटूर के अलावा अन्य निर्वाचन क्षेत्रों में नीलगिरी, चेन्नई दक्षिण, थूथुकुडी, थेनी और श्रीगंगा पर भी सबकी निगाहें लगी हुई हैं। नीलगिरी में भाजपा के एल मुरुगन का मुकाबला पूर्व दूरसंचार मंत्री और डीएमके नेता ए राजा से है। भाजपा नेता और पूर्व राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन चेन्नई दक्षिण से चुनाव लड़ रही हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर कौन है अन्नामलाई जिस पर बीजेपी ने भरोसा जताया है। यूपी में योगी की तरह ही इनकी दक्षिण में तूती बोलती है। तमिलनाडु के करूर जिले से आने वाले अन्नामलाई का जन्म कोयम्बटूर में एक साधारण कृषि परिवार में हुआ था।
वो कोंगू वेल्लार जाति के हैं। ये जाति आज़ादी के समय से ही अगड़ी जाति थी, लेकिन साल 1975 में इसे पिछड़ी जाति का दर्जा दे दिया गया। अन्नामलाई ने डेक्कन क्रॉनिकल अखबार को दिए एक इंटरव्यू में अपने निजी ज़िंदगी के बारे में बताते हुए कहा था कि उत्तर प्रदेश में जाना मेरे लिए एक सदमे जैसा था। यहाँ पाँच पाँच रुपए के लिए किसी की भी हत्या कर दी जाती थी। इस प्रदेश ने मुझे हमेशा के लिए बदल दिया। मैंने इतनी गरीबी पहले कभी नहीं देखी थी। उसी वक्त मैंने तय किया कि मैं एक ऐसा जीवन जीऊँगा जहाँ मैं लोगों के जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकूँ। अन्नामलाई ने आगे कहा कि सिविल सेवा मुझे ऐसी ही ज़िंदगी जीने का एक तरीका लगा। मैंने आईआईएम में आए इंटरनेशनल कंपनियों में प्लेसमेंट लेने की जगह सिविल सेवा की परीक्षा दी। मुझे आईएएस बनना था, लेकिन कम नंबर आने की वजह से मेरा चयन आईपीएस पे हुआ। मैं वर्दी में खुश था। हालाँकि 25 मई 2019 को उन्होंने पुलिस से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफे के वक्त अन्नामलाई बेंगलुरु दक्षिण के डीसीपी थे और लोग उन्हें सिंगम के टाइटल से बुलाते थे। उन्होंने स्टेपिंग बियॉन्ड खाकी के नाम से एक किताब भी लिखी है। 25 अगस्त 2020 को अन्नामलाई बीजेपी में शामिल हो गए और लगभग एक साल बाद, यानी कि 9 जुलाई 2021 को उन्हें तमिलनाडु बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। साल 2021 में तमिलनाडु में हुए विधानसभा चुनाव में अन्नामलाई भारतीय जनता पार्टी की तरफ़ से चुनाव भी लड़े थे, लेकिन उस चुनाव में उन्हें हार मिली थी। अरवाकुरुची सीट से चुनाव लड़ने वाले अन्नामलाई 24,300 वोटों से हार गए, लेकिन 2024 में बीजेपी ने उन पर फिर से भरोसा जताया है और बीजेपी को पूरी उम्मीद है कि दक्षिण में अन्नामलाई बीजेपी की नैया पार ज़रूर लगाएँगे। और लगातार एग्जिट पोल भी यही दावा कर रहे हैं कि बीजेपी को इस बार दक्षिण में अच्छी खासी सीटें मिलने वाली हैं। दरअसल अन्नामलाई जिस समुदाय से आते हैं उसी से पलानी स्वामी भी आते हैं। पलानी स्वामी वेल्ला गोंडर जाति के बड़े नेता भी माने जाते हैं और इस जाति का तमिलनाडु में एक रणनीतिक महत्व भी है। ऐसे में अन्नामलाई पलानी स्वामी के वोट बैंक में सेंधमारी कर बीजेपी को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। और एग्जिट पोल के आंकड़े भी यही कहते हैं कि अन्नामलाई का जादू दक्षिण में छाता हुआ दिख रहा है। जाते जाते आपको बता दें कि यहाँ से सत्ता वापसी की कोशिश में जुटी इंदिरा गांधी साल 1980 में आंध्र प्रदेश के मेदक सीट से लोकसभा चुनाव लड़ी थी। उन्होंने इस चुनाव में भारी मार्जिन से जीत हासिल की। कर्नाटक के बेल्लारी से सोनिया गांधी भी साल 1999 में चुनावी मैदान में उतरी थी। उनके मुकाबले बीजेपी में दिल्ली की मुख्यमंत्री रही सुषमा स्वराज को भी बेल्लारी सीट से उतारा। इस चुनाव में सुषमा की हार हुई। साल 2019 के चुनाव में Congress अध्यक्ष राहुल गांधी भी केरल के वायनाड सीट से चुनावी मैदान में उतरे, लेकिन वो यूपी की अमेठी सीट से भी कैंडिडेट थे और वहाँ से उन्हें हार मिली। लेकिन बीजेपी को दक्षिण के राज्यों में काफ़ी अच्छी सीट मिलती हुई नज़र आ रही है और अन्नामलाई उर्फ़ सिंघम अन्ना बीजेपी की लहर को दक्षिण में बरकरार रखते हुए नज़र आ रहे हैं और पार्टी का पूरा भरोसा भी जीत रहे हैं। ऐसे में ये कहा जाता है कि जैसे मोदी को यूपी में एक योगी मिले थे, वैसे ही दक्षिण में उनको दक्षिण का योगी मिल गया है और अब बीजेपी को प्रचंड बहुमत से एक बार फिर से सत्ता में वापसी करने से कोई भी नहीं रोक सकता। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए khabarindia. हमें दीजिए इजाजत।